अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी bade ke kofte ki recipe, जिसको हम बनाने वाले हैं बिना टूटे बिना फटे। अगर आपके कोफ्ते टूट जाते हैं तो आप इस रेसिपी को फॉलो कर कर परफेक्ट कोफ्ते बना सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया। कोफ्ते बनाने के लिए 500 ग्राम हमने कीमा ले लिया है। कीमे को अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, इसमें पानी नहीं रहना चाहिए। एक छन्नी में डालकर रख दीजिएगा दो से तीन घंटे के लिए, इससे कि इसका पानी निकल जाएगा। अब दूसरी साइड हमने यहाँ पर देखिए एक पॉट रख लिया है, इसमें 100 ग्राम ऑयल ऐड कर लिया है। ऑयल में गर्म करने के बाद हम ऐड करेंगे दो बड़े बड़े साइज़ के हमने प्याज लिए थे, जिसको हमने स्लाइसेस में बारीक कट कर लिया है। तो प्याज ऐड कर देंगे। प्याजों को करना है हमें गोल्डन फ्राई। तो देखिए प्याज यहाँ पर हमारे गोल्डन फ्राई हो चुके हैं, तो अब इनको हम बाहर निकालेंगे। अगर आपको हमारी डिफरेंट स्टाइल कोफ्ते की रेसिपी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। प्याज फ्राई हो चुके थे, एक बोल में निकालिए, इसको साइड कर देंगे। अब यहाँ पर हमें एक मिक्सी जार लेना है, इसमें ऐड करेंगे हम 100 ग्राम चने, ये भुने चने हैं तो ये ऐड कर देंगे। एक टीस्पून खसखस, एक टेबल स्पून नारियल पाउडर यानी गरी का बुरादा, और इसको हमें फाइन पाउडर बना लेना है। तो यहाँ पर देखिए पाउडर बनकर तैयार हो चुका है, तो इसको साइड कर देंगे। और अब हमें ले लेना है एक चॉपर। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो मिक्सी जार ले सकते हैं। अब यहाँ पर हमें एक बड़े साइज़ का प्याज लेना है, इसको हमने रफली चॉप कर लिया है तो ये ऐड कर देंगे। और अब लेना है हमें देखिए छः से सात लहसुन की कलियाँ, ये ऐड कर देना है। पाँच हरी मिर्च लिए हैं, ये ऐड कर देनी है। और दो मुट्ठी हमने हरे धनिया ले लिया है तो ये भी ऐड कर देंगे। इसी के साथ ही हमें लेना है गोल्डन फ्राई किए हुए प्याज, जो हमने फ्राई कर कर रखे हुए थे ना, वो आधे प्याज इसमें ऐड कर देने हैं। आप इस तरह से प्याज फ्राई कर कर और इसमें ऐड करेंगे ना, आपके कोफ्ते एकदम सॉफ्ट बनेंगे। अब इनको कर लेना है हमें चॉप। तो देखिए हमने इसको फाइन चॉप कर लिया है। और अब इसमें ऐड करेंगे हम कीमा। देखिए कीमा हमारे पास मोटा कीमा था, हाथ का कुटा हुआ था, तो हमने यहाँ पर कीमा लिया है। कीमा आप हल्का सा फैट के साथ लीजिए। अब यहाँ पर वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टीस्पून ले लें हम लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून नमक, तो ये ऐड कर देना है। जो हमने चनों का पाउडर बनाकर रखा हुआ था वो भी ऐड कर देंगे। अब इसको कवर कर कर फाइन पीस लेना है हमें। तो यहाँ पर हम एकदम फाइन पीसेंगे। अगर आपने अभी तक INSTAGRAM और FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए हमने एकदम बारीक पीस लिया है। अब इसको हमें एक बोल में शिफ्ट कर लेना है। तो हमने इसको एक बोल में निकाल लिया है। अब थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे, हाथों से, हाथों पर लगा लेंगे और इसके हमें कोफ्ते तैयार करने हैं। तो देखिए जितने बड़े आप या फिर जितने छोटे, जैसे भी आप पसंद करते हैं, जैसे भी बनाना चाहें वैसे आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक kofta बना लेंगे। देखिए इस तरह से बहुत ही ईजी है कोफ्ते बनाना।
एक kofta बनकर तैयार हो चुका है तो इसी तरह हम सभी कोफ्ते बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर सभी कोफ्ते रेडी हो चुके हैं तो इसको साइड करेंगे। अब देखिए हमने जो प्याज फ्राई किए हुए थे 100 ग्राम ऑयल ऐड किया था, वही ऑयल में हम यहाँ पर ऐड करेंगे एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, दो बड़ी इलायची, तीन, चार लौंग, दो हरी इलायची, आधा टीस्पून काली मिर्च, दो तेज पत्ते। तो ये ऐड कर देंगे। मसाला को हमें हल्का सा क्रैकल कर लेना है। तो देखिए मसाले अच्छे से क्रैकल हो चुके हैं तो अब इसमें ऐड करेंगे एक टेबल स्पून भरकर भरकर लीजिएगा अदरक लहसुन का पेस्ट। तो ये ऐड कर देंगे और इसको हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट हल्का सा फ्राई हो चुका है तो अब फ्लेम को हम यहाँ पर लो कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे पाउडर मसाले। तो यहाँ पर one and half table spoon, डेढ़ टेबल स्पून, डेढ़ बड़ा चम्मच धनिया पाउडर लेना है, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ये ऐड कर देंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऑप्शनल है, इससे कलर अच्छा आता है, है तो डालिए वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आधा टीस्पून नमक ऐड करूँगी। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही करिएगा, अगर कम लगे तो आप और ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए मसालों को हमने थोड़ा सा मिक्स कर लिया है। अब इसमें आधा कप पानी ऐड कर देंगे मसालों को भूनने के लिए। तो फ्लेम को हमने हाई कर लिया है, हाई फ्लेम पर मसालों को अच्छे से भून लेना है। तो मसाले यहाँ पर देखिए अच्छे से भुन चुके हैं। तो अब इसमें ऐड करेंगे हम कोफ्ते। फ्लेम को लो कर दीजिए, लो फ्लेम पर यहाँ पर हम कोफ्ते ऐड करेंगे। कोफ्ते ऐड करने के बाद इसको हमें कवर कर देना है। लो फ्लेम पर पाँच मिनट पकाएंगे। तो यहाँ पर हम पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम यहाँ पर देखिए प्याज जो हमने आधे बचा कर रखे हुए थे, गोल्डन फ्राई किए हुए प्याज, वो आधे प्याज इस मिक्सी जार में ऐड करेंगे। और चार टेबल स्पून यानी चार बड़े चम्मच हम यहाँ पर दही ऐड करेंगे। अगर आपको हमारी कोर बड़े के कोरमे की रेसिपी, बड़े की बिरयानी की रेसिपी, बड़े के पुलाव की रेसिपी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। अब देखिए हमने इसको फाइन पेस्ट बना लेना है। ये पेस्ट बनकर तैयार हो गया है तो इसको साइड करेंगे। यहाँ पर हम कोफ्ते चेक कर लेते हैं। पाँच मिनट हो चुके हैं लो फ्लेम पर पकते हुए। अब इसको हमें थोड़ा सा हिला देना है इस तरह से। देखिए चम्मच से नहीं हिलाएंगे, इस तरह से आप इसको हिला दीजिएगा। अब यहाँ पर थोड़े से ये हार्ड हो गए हैं तो इसमें ऐड करेंगे हम पानी। तो यहाँ पर मैं एक कप पानी ऐड करूँगी कोफ्तों को पकने के लिए। एक कप पानी ऐड कर दिया। अब फ्लेम को हम हाई टू मीडियम कर लेंगे। हाई टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको कवर कर देंगे और 10 से 12 मिनट इसको पकाएंगे या फिर 15 मिनट भी आप इसको पका सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर 15 मिनट हो चुके थे कोफ्तों को पकते हुए और कोफ्ते एकदम देखिए बिल्कुल भी टूटे नहीं हैं, परफेक्ट कोफ्ते बने हैं। देख सकते हैं आप बिल्कुल भी नहीं टूटे हैं। जब आप इस तरह से बनाएंगे हमारे तरीके से तो आप इस आपके जो कोफ्ते हैं बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से भुन चुके थे कोफ्ते मसाले के साथ। अब इसमें ऐड कर दिया हमने प्याज और दही का पेस्ट और अच्छे से मिक्स कर लेना है।
और यहाँ पर हम इसको 10 मिनट और पकने के लिए छोड़ेंगे हाई फ्लेम पर। और आप चेक कर लीजिएगा हाई फ्लेम पर रख रहे हैं ताकि ये जले ना। तो हाई फ्लेम पर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे पकने के लिए। तो देखिए 10 मिनट हो चुके हैं हाई फ्लेम पर पकते हुए। आप चेक कर लेते हो, बीच बीच में हमने इसको स्टर कर, कर दिए थे ताकि ये बॉटम पर लगे ना, जले ना। अब देखिए अच्छे से भुन चुके हैं ये, बहुत अच्छे से सभी चीज़ों के साथ, प्याज के पेस्ट के साथ भी बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें लगाना है आपको ग्रेवी के लिए, ग्रेवी लगानी है तो जितना भी आप यहाँ पर पानी ग्रेवी चाहते हो उतना पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो मिक्सी जार था उसमें मसाला था, उसी में एक कप पानी ऐड कर लिया है, तो वो ऐड कर दूँगी। बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं रख रही हूँ मैं, जितना आप ग्रेवी रखना चाहें, बट ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी थी ग्रेवी की। जितना भी आप रखना चाहें पतली या फिर गाढ़ी, उतना इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस पाँच मिनट हमें इसको और पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ पर देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, तो इसको खोल कर देख ले। टोटल हमने यहाँ पर थर्टी फाइव मिनट लगे हैं कोफ्तों को पकने के लिए। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से पक चुके हैं, आप देख सकते हैं। अगर आपको हमारी दिल्ली की कोई भी रेसिपी चाहिए, बिरयानी की, कोरमे की, चिकन कोरमे की, तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें ऐड करना है वन हैंडफुल कट किया हुआ हरे धनिया, फिर जितना चाहें उतना इसमें ऐड कर सकते हैं। बस अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। तो जल्दी से अब इसको हम सर्व करते हैं। चलिए, तो यहाँ पर देखिए हम सर्व कर लेते हैं और ये देखिए परफेक्ट कोफ्ते परफेक्ट ग्रेवी के साथ बनकर रेडी हुए हैं। और देख सकते हैं आप बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं है, आप ऑयल की क्वांटिटी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। मैं ज़्यादा डालती हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप भी ज़्यादा डालें। आप ऑयल की वजह से एक बहुत ही अच्छी रेसिपी मिस कर देंगे, तो आप ऑयल के मतलब फ़िक्र मत कीजिए, जितना आप चाहें उतना इसमें ऐड कर सकते हैं। और देख सकते हैं एकदम कोफ्ते एकदम सॉफ्ट बने हैं, बिल्कुल अंदर से भी बहुत सॉफ्ट बने, बिल्कुल भी टूटे नहीं हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करें तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को SCBRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अल्लाह हाफिज़।